ओम स्रीगने साइड नमदोस्तों आप सभी का एक बर फिर से नई और ताजय वीडियो में बहुत बहुत स्वागत करते हैं आज का यह वीडियो विसेश रूप से मेसरासी वाले जातकों के लिए बनाया जा रहा है मेसरासी वाले जातकों के जीवन में पहली वार खुशिया आने वाली हैं और इन लोगों के सारी समस्याओं से दुखतगलिफों से और कई प्रकार की मुश्किलों से इन लोगों को एक साथ शुटकारा मिले वाला है इन लोगों के बैपार बैवसाय में वड़तरी होंगी इन लोगों के यार्थिक इस्तितों में बड़ा चमतकार होने वाला है और आपको शुरुवात से ही फैसो की फ्राप्ती होंगी आपको एक साथ दस बड़ी खुशकवरी की फ्राप्ती होंगी आपके आधे अधूरे सा विडियो के अंतर तक बने रहे हैं और इस विडियो का कोई सभी पार्ट अगर आपको अच्छा लगे तो विडियो को लाइक करें माता रानी के सच्चे भक्त कमेंट बॉक्स में जै माता दी अवस्ते लिखें भगवान स्रीहर विस्तरू जी की कृपा से जीवन में लापकारी योजनाओं को बनाने के मौक्य मिल सकते हैं आपके समय समय पर होने वाले प्रिवर्तन भी आपके लिए बहुत एक खास और काफी जादा महत्पुन रहने वाले हैं कारी शेतर में आपके सूचे समझे रनिती भी आपके काम आ सकते हैं आपको जीवन में आगे बढ़ने के मौक्य मिल सकते हैं इसमें आपके भागे का साथ आपको प्राप्त होने वाला है भागे के साथ मिनने के कारण जीवन के तमाम दुखतकलिफ्यां और परिसाने से विश्याज़ बढ़े लिधाब्ति कर्वा सकता है तथा अलगलग छेत्रों से आपको कफे खाज और कफे नई जानकारी की प्राप्ति भी अवस्य होने वाली है जो आपके जीवन में आपको लावदरसा सकता है और जीवन में विश्याज़ भी खुसकवरी के फ्रारफ करत्राप्ति करवा सकता है तथा मत्रों आपको बताना चाहेंगे कि आप इस समय किसी भी प्रकार के कोई भी गलत फैमियों में पढ़ने से बचने का प्रियास करें आपको छोटी-छोटी बातों पर गुस्टा तो जरूर आएगा फरन्तु आप अप लोगों के स्वा canoe में सुधा रा सकता है आप अपने कारिष्टे में कुछ नया करने सकता है वहीं साथ काम करने वाले लोगों को जीवन में पूरा संपोर्ट आ है आपको जीवन में खान पान पर दिगरूची रखने की जोरत होंगे आपके मदरुबाने से लोग काफ़ी प्रफावित होंगे आज पास का माहुल काफ़ी खुसनुमा रहेगा आपका पूराना निवेश आपके लिए फादमन्द सावित हो सकता है बच्चों के दरब से आप आपके सिवे परिसानियां दूर होंगे सुबा उटकर सबसे पहले भुलनाद जी की अराद न कीजिए आपको लाब मिले वाला है रोजगार के शित्र में आपको सफलता मल सकते हैं पारिवारिक विबाद और लड़ाई जगड़ों से खास तोर पर दूर रहने की आवस्ते करता हैं वहवाईक जीवन में आपका प्यार बढ़ सकता है आप अपने जीवन में आने वाले सारी की सारी परिसानियों को दूर कर सकते हैं इसमें अस्तानक से कोई बड़ी लोटनी लग सकती हैं जिससे आपके पास बहुत सारे धन के कम्यों को दूर किया दा सकता है और ब लगातार आगे बढ़ते रहने के मोके मिल सकते हैं। आप अपने विमारी से निजात पा सकते हैं। आप अपने जीवन को कफी जाद अच्छी और वहत्रिन प्रणामों के प्राप्ति कर सकते हैं। बत्रों बगवान स्रीहरे विश्रू जी की कृपा से आप जिसमें प्रकार के जोवी काम काजो को करनी की कोशिस कर रहे हैं। सभी में आपके भागी का साथ मिल सकते हैं। कारी शेत्र में भी आपके रुके हुए कारे बहुत जल्द पूरे होंगे। जो लोग बैपार से रुड़े हैं। उन्हें भारी मुनाफ़ा मिल सकता है। आप लोगों को सिख्चा के शेत्र में बड़ी सफलता हासिल होंगे। बिविने शेत्रों से भी धनलाव के उसर मिल सकते हैं। आपके परिवार में जीवन में सांती और काफी परसंता रह सकती हैं। उच्चादी कारियों के साथ आपके समंदों में और अदिक सुधार होंगे। लाव के फ्राप्ती होंगे। मालक्ष्मी की गृफ़ा से बैपार के शेत्र में आपके सिनाय कर्तिमान को अस्ताफित करते हुए आपका सकरात पक्ता दरिया। रिस्तों में एक नए उचाई को देने में सक्चम हो सकता है। परिवार में धेरोखुसियां और सुक्सम्रत् को विशेश बड़े और लावकारी करने के मौके फिराप्त होंगे। और आपको विशेश रूप से अपके जीवन में लावकारी उजनाव को बनाने के मौके फिराप्त होंगे। योग मिल सकता है। जिनसे आप बिजनस को तरक्की की उचायों फरेले जाने में काम याव रहेंगे। आप सफलता के नए किरतिमान को अस्ताफित करते हुए समाज में नए तरक के फैसान बनाने वाले हैं। दोस्तों के तरफ से आपको नए खुसकबरे मिल सकते हैं। जल परमाता लश्मी की क्रिपादरिष्टी सबसे अधिक्पनी रहेंगे। और अगर आप नोकरिय बैपार के शितर से जुड़े हैं तो तरक्की के फूरे योग नजर आ रहे हैं। अच्छे समाचारू की प्राप्ति आपको होने वाली हैं। आत्मिस्वास का अस्तर भी आप पसंद हैं तो आपनों को फ्रिपोज कर सकते हैं। और आपके विबागि रिष्टे भी आपको फ्राप्त होंगे। आप के जीवन में आपको सुनुवरे और अच्छे प्राप्ति होने वाली हैं। निसमें आपका भागी भी आपका साथ देने वाला है, भगवान गनेश गजानंदगी कृपा से आपको दहाने पुन्य करने चाहिए, आपको कुंडली में खुसियां हैं खुसियां आने वाली हैं, तथा आपको कुछने अनुभवी फ्राप्त हो सकते हैं, आपको बिगड़ करके के लोगों की उजनाय सफल होंगे, संतान पुक्षे से सुख के फ्राप्ती होंगे, जीवन की प्रिसानियां आपके कम हो सकते हैं,